Hello friends and welcome to the unknown. ये तो आपने कभी ना कभी ज़रूर सुना होगा अपने टीचर से या अपने माँ बाप से कि सब कुएं में कूद तो क्या तुम भी कूद जाओगे। इसका लिटरल मीनिंग है कि हमें दूसरों को कॉपी नहीं करना चाहिए। मगर आज हम जानेंगे कि क्या सच्चाई है इस बात की कि आखिर हमें दूसरों की नकल क्यों नहीं करना चाहिए। तो आइए डूब जाते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञान की बातों में। Why humans copy each other. तो जनाब, ह्यूमंस की एक दूसरे के बिहेवियर और मूड को कॉपी करने की टेंडेंसी या क्षमता को साइकोलॉजिस्ट मिररिंग बोलते हैं। मिररिंग ह्यूमंस का एक बेसिक इंस्टिंक्ट है जिस पर साइकोलॉजिस्ट बहुत सालों से रिसर्च कर रहे हैं और उसमें यह पाया कि मिररिंग ब्रेन में मौजूद स्पेशल न्यूरॉन की वजह से ट्रिगर होती है, जिसको साइंटिस्ट मिरर न्यूरॉन के नाम से जानते हैं। लेकिन अभी तक किसी को ये पता नहीं चला कि क्यों और कैसे मिरर न्यूरॉन काम करते हैं। मिरर न्यूरॉन जो हैं कंट्रोलर हमारे, वो सिर्फ ब्रेन के स्पेसिफिक पार्ट में पाए जाते हैं, जो कि है pre motor cortex and supplementary motor area. What is the need of copying each others? अब भाई, हमें नकलची बंदर बनने के क्या फ़ायदे हैं? ह्यूमन जो है स्पेशीज़ हमारी, वो आज इतनी सक्सेसफुल इसी वजह से है क्योंकि वो मिररिंग में एक्सपर्ट है। एक दूसरे का बिहेवियर कॉपी करने से नई स्किल्स सीखी जा सकती हैं। और अगर आप भूल रहे हो तो आपको याद दिला दें कि ह्यूमन चाइल्ड, जिसे हिंदी भाषा में इंसान का बच्चा कहते हैं, वो अपने माँ बाप की कॉपी करके ही डेवलप होता है और बोलना सीखता है। एक दूसरे की मिररिंग करने से हमारी एक दूसरे के साथ अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाती है और कम्युनिकेशन ईजी रहता है। इस बात को कुछ इस प्रकार से समझने की कोशिश करिए कि मान लो आपके रिलेटिव के यहाँ फ्यूनरल है या एक शोक सभा है, मगर आप बहुत खुश हैं क्योंकि आपकी क्रश ने आज आपको सामने से प्रपोज कर दिया, लेकिन आपको फ्यूनरल में जाना है क्योंकि वो आपके बहुत दूर वाले खास रिश्तेदार जो ठहरे। तो ना चाहते हुए भी वहाँ जाकर कुछ उदास चेहरों को देखकर आपका मूड ऑफ हो जाएगा और आप भी उदास हो जाएंगे। ये स्वाभाविक है क्योंकि आपको अपनी फैमिली के साथ एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग जो रखनी है। हाँ, लेकिन अगर फ्यूनरल जैसी जगहों पर आपका कुछ तूफ़ानी करने का मन करे तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और उसकी वीडियो बनाकर टिकटॉक पर डालना मत भूलना। Do humans copy other in potential danger? तो हमने अभी देखा कि mirroring human evolution and survival में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो इससे ये पता चलता है कि ह्यूमन पोटेंशियल डेंजर में शायद ही किसी को कॉपी करें, क्योंकि अगर इनके कॉपी या इमिटेट या नकल करने से लाइफ खतरे में पड़ती है तो पूरी की पूरी एक जनरेशन पैदा होने से पहले ही एक्सटेंट हो सकती है। तो इस गंभीर बात को हम इस तरह समझने का प्रयास करते हैं कि मान लीजिए आपके शहर में बहुत तेज़ आंधी या तूफान या भूकंप आने वाला है, वो भी अगले कुछ ही घंटों में, मगर आपको इस बात की कोई भी जानकारी नहीं है और आपके चारों तरफ सभी लोग अपने बीवी बच्चों और अपनी एल I C insurance की रसीदें लेकर इधर-उधर भाग रहे हैं, तो आप भी ऐसी कंडीशन में बिना किसी से कोई सवाल जवाब किए पहले तो अपने घर की ओर भागेंगे और अपनी सभी ज़रूरी चीज़ों और इंसानों को इकट्ठा करने के बाद एक ऐसी सेफ जगह पर जाएंगे जहां सभी दूसरे शहर के निवासी जा रहे होंगे। What can we conclude? तो अब क्या मिररिंग अभी भी साइंटिस्ट और साइकोलॉजिस्ट के लिए एक बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट है। तो अब हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं इस पूरे टॉपिक को डिस्कस करने के बाद? हमने इस वीडियो में ये जाना कि मिररिंग एक इंपॉर्टेंट टूल है धरती पर जीवित रहने के लिए और ये कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव करता है। और हम इंसान किसी को ऐसी चीज़ों में कॉपी नहीं करते हैं जिसमें हमारा पर्सनल नुकसान हो। तो हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि कॉपी करना हमारा एक नेचुरल इंस्टिंक्ट है और उसी की वजह से आज हम पृथ्वी की सबसे सुपीरियर प्रजाति हैं। अब अगर कोई आपसे कहे कि सब कुएं में कूदेंगे तो क्या तुम भी कूद जाओगे, तो आपके पास आंसर है कि नहीं। बट अगर आप ऐसी चीज़ की नकल कर रहे हैं जो कि नुकसानदायक नहीं है आपके लिए और ना ही दूसरों के लिए, और आपको उससे खुशी मिलती है, तो आप सिर्फ अपना बेसिक ह्यूमन बिहेवियर शो कर रहे हैं और कुछ नहीं। कृपया वीडियो देखकर भावुक मत हो जाइएगा। वीडियो में कॉपी करने का मतलब एक इंसान द्वारा दूसरे इंसान का बिहेवियर कॉपी करने से है, ना कि उसकी ज़िंदगी भर की मेहनत कॉपी करने से। ना ही हम ये कहना चाह रहे हैं कि आप एग्ज़ाम में कॉपी करें, और अगर करना ही है तो अपने पढ़ाकू दोस्त का पढ़ाई की तरफ इंटरेस्ट को कॉपी करने की कोशिश करें। हमें दूसरे इंसानों की गलतियों को नहीं, उनके अच्छे कामों को कॉपी करना चाहिए। ऐसा नहीं करना है कि अगर किसी ने गलती से कमेंट्स में विनोद लिख दिया है तो देश की आधे से ज़्यादा अच्छे दिमाग वाली जनता भी कमेंट्स में बस विनोद ही विनोद करती रहे। एंड प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ और सजेशंस देना ना भूलें। तो मिलते हैं हम हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा दोस्तों, एंड सी यू सून।
जो बच्चे ने क्वेश्चन मेरे को भेजा सर पूछा गया था X square upon Y Z, तो ऐसे सवालों को करने के लिए देखिए एक तो बेसिक ट्रिक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूं, पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। लाइक ठोकी दबा के, लाइक ठोकिए। यहाँ पे देखिए ऐसा क्वेश्चन चुटकी बजाते ही सॉल्व करना सिखा देता हूं। एक्स का वैल्यू क्या होगा, देखिए एक तो बेसिक मेथड है, उससे नहीं करने का, एग्जाम में सेकंडों में क्वेश्चन करने का।